आपके आधार कार्ड के अंदर कौन सा mobile number Link है, इसकी जानकारी आप कैसे प्राप्त कर सकते हैं, इस वीडियो में हम समझने वाले हैं। यदि आपको भी जानना है तो बने रहेगा हमारे वीडियो के साथ। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, जैसा कि दोस्तों आप सबको पता है कि आधार कार्ड के अंदर अपने mobile number को Link कराना बहुत ही आवश्यक होता है, क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है कि यदि आपके आधार कार्ड के अंदर आपका घर का कोई mobile number यदि उसके अंदर Link नहीं है तो सरकार की काफ़ी सारी ऐसी योजनाएं हैं जिससे आप वंचित रह सकते हैं। क्योंकि आप सबको पता होगा कि आधार कार्ड के अंदर यदि mobile number Link नहीं होता है तो आपको राशन भी नहीं मिल सकता है। ऐसे काफ़ी सारी जो सुविधाएं होती है आधार कार्ड के अंदर mobile number Link होने के कारण ही मिलती है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में ये जानने वाले हैं कि आपका आधार कार्ड तो है, उसके अंदर mobile number भी Link है, लेकिन आपको पता है नहीं कि उसके अंदर कौन सा mobile number Link है। ठीक है, तो दोस्तों इस वीडियो में ये जानने वाले हैं कि आप कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके आधार कार्ड के अंदर कौन सा mobile number आपके घर का Link है। ठीक है, तो दोस्तों यदि आपको भी जानना है तो बने रहिए हम वीडियो के साथ, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में बड़े आसानी से और सिंपल भाषा में सब चीज मैं आपको समझा दूंगा। तो दोस्तों मैं उस रुपया चौबे और आप देख रहे हैं हमारे चैनल Choubey Ji Technical. दोस्तों यदि आप हमारे चैनल पहली बार आए हैं तो कृपया करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में प्रेस कर लीजिएगा बेल आइकन को, ताकि हमारे द्वारा बने गए टिप्स एंड ट्रिक वीडियो या फिर कोई टेक्निकल वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों चलिए आज की जो कमाल की वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों यदि आप भी अपने mobile number चेक करना चाहते हैं कि आपके आधार कार्ड के अंदर कौन सा mobile number Link है, तो सबसे पहले आपको आधार कार्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यानी कि unique identification authority of India की यानी कि UIDAI, इसकी जो Link है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके सीधे यहां पर आराम से आ सकते हैं। यहां पर आने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा नीचे जाना है स्क्रॉल करके, और नीचे जाने के बाद आपको यहां पर देखिए लिखा हुआ है वेरीफाई ईमेल और mobile number, यानी कि आप अपने mobile number या फिर ईमेल की जो सत्यता की जांच यहां पर आराम से कर सकते हैं कि आपका mobile number Link है या फिर नहीं है। ये हम यहां पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप यहां पर क्लिक करते हैं, आप यहां पर क्लिक करने के बाद आपको जांच करने के लिए यहां पर सबसे पहले अपना आधार नंबर डालना होगा। तो चलिए हम अपना आधार नंबर यहां पर डाल देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपना आधार नंबर यहाँ पर नंबर डाल दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अपना mobile number जांच करना है कौन सा mobile number आपके आधार कार्ड के अंदर Link है। तो चलिए हम अब मेरे घर के अंदर एक mobile number है उसको यहाँ पर मैं डाल के देखता हूँ कि वो Link है फिर नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर चलिए हम उस नंबर को डाल देते हैं। यहाँ पर दोस्तों mobile number डालने के बाद आपको ये जो कैप्चा है, इस कैप्चा को यहाँ पर जो यहाँ पर दिखा रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पर फिलअप करना होगा। ये डालने के बाद आपको क्या करना है, ओटीपी सेंड करना होगा। ठीक है, तो चलिए हम ओटीपी सेंड कर देते हैं। जैसे आप ओटीपी सेंड पर क्लिक करेंगे तो जैसे दोस्तों जैसे हमने ओटीपी सेंड पे क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए एक चीज़ लिखी आ रही है, the mobile number you had entered, मतलब आपने जो mobile number यहाँ पर एंटर किया है does not match with our record, मतलब कहने करती है कि आपने जो mobile number भी चेक किया है ये mobile number आपके आधार कार्ड के अंदर Link नहीं है। तो चलिए दोस्तों हम चेक कर लेते हैं, एक और mobile number है मेरे घर के अंदर, उसको चेक कर लेता हूँ कि वो Link है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर मैंने इस, इस नंबर को हटा दिया है और दूसरे नंबर को यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने एक मतलब दूसरा mobile number यहाँ पे चेक करने के लिए लिखा है और जो ओटीपी यहाँ पे दिखा रही थी यहाँ पर मैंने इसको दर्ज कर दिया है और सेंड ओटीपी पे क्लिक करता हूँ। जैसे यहाँ पर क्लिक करूँगा ये बता देगा कि ये mobile number Link है या फिर नहीं है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया सेंड ओटीपी पर, ठीक है। जैसे हमने उस पर क्लिक किया सेंड ओटीपी, तो यहाँ पर देख सकते हैं जो मैंने दूसरा mobile number है कि the mobile number you have entered already verify with our record. कहने का अर्थ है कि ये जो mobile number आपने अभी जस्ट दर्ज किया, यहाँ पर ओटीपी और यहाँ पर जांच किया, ये mobile number हमारे रिकॉर्ड के अंदर ऑलरेडी उपस्थित है, नहीं कि आपका यही mobile number आपके Aadhar card के अंदर जो यहाँ पर लिखा हुआ है Aadhar Aadhar नंबर इसके अंदर रजिस्टर है, ठीक है। तो दोस्तों ये एक ऐसा तरीका है जिसके सहारे आप अपने अपने Aadhar card के अंदर कौन सा mobile number Link है उसकी जानकारी आप आराम से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि मैंने आपको सब चीज़ अच्छे से समझा दिया होगा। यदि आपको कोई कंफ्यूजन या फिर क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में वहाँ पे कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं। और दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद। जैसे दोस्तों मैंने आपको बता दिया है कि आप अपने Aadhar card के अंदर कौन सा mobile number Link है इसकी जानकारी आप कैसे ले सकते हैं, मतलब कि आप अपने Aadhar card के अंदर जो mobile number Link है उसके आप वेरिफिकेशन कैसे कर सकते हैं, मतलब सत्यता की जांच कैसे कर सकते हैं कि हाँ यही mobile number आपके Aadhar card के अंदर Link है। तो दोस्तों मेरा मानना है कि मैंने आपको सब चीज अच्छे से समझा दिया है। फिर भी अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन या फिर कोई क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में वहां कमेंट करके अपने सुझाव को रख सकते हैं। हो सकता है सुझाव को देखकर हम भविष्य में और नई वीडियो लाने की कोशिश करेंगे या फिर आपके कमेंट का जो रिप्लाई है नीचे ही कर दिया जाएगा, जिससे आपको आराम से संतुष्ट किया जा सके। और दोस्तों आपको जानकारी और वीडियो कैसी लगी, आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ में दूसरे दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि उनको इस बात की नॉलेज हो सके। और दोस्तों यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, और नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना चाहिए, क्योंकि आने वाले फ्यूचर में कुछ इस प्रकार की वीडियो लेकर आने वाला हूं जो सीधा तौर पे आपके लिए हेल्पफुल साबित हो पाएगी। दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।